एक बजट पैसा वसूल यहाँ पर smart watch लॉन्च हो चुके हैं noise की तरफ से। इसकी छोटी सी unboxing देखते हैं और इसके features देखते हैं और ऐसा कहने की क्या वजह है उसको भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पर हम unboxing में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, तो इसलिए Quick Unboxing करते हैं और इसके Box Content देखते हैं। ऊपर कुछ पेपर वर्क्स मिलेंगे, वॉच मिलेगी और केबल मिलेगी। तो यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट और स्टिकर्स देखने को मिल रहा है, चार्जिंग के लिए चार्जिंग डॉक और ये हमारी smart watch रखी मिलेगी।
अब बात करते हैं इसके बिल्ड और डिज़ाइन के बारे में। तो इस smart watch को देखें तो दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगती है, काफ़ी अच्छी लगती है। इसकी जो Display है वो काफ़ी बड़ी देखने को मिलती है और इसके जो बेजल्स है वो काफ़ी छोटे छोटे देखने को मिलते हैं। बस नीचे थोड़ी सी चिन जो है वो मोटी है, लेकिन ओवरऑल दिखने में इसका डायल काफ़ी अच्छा लगता है और इसके स्टेप्स जो है वो भी काफ़ी कंफर्टेबल है और रिप्लेसेबल है और सॉफ्ट मटेरियल की बनी हुई है। और इसका जो वेट है वो भी काफ़ी लाइट देखने को मिलता है, सिर्फ 30 ग्राम इसका वेट है। और ओवरऑल ये स्टाइलिश लगती है, स्लीक लगती है और काफ़ी प्रीमियम लगती है वॉच। अब बात करता हूँ इसके Display की। तो इसकी जो Display देखने को मिलती है वो 1.52 इंचेस की आपको IPS LCD display देखने को मिलती है, जिसकी पिक्सल डेंसिटी काफ़ी हाई है और इसका रिजोल्यूशन जो है वो 360 बाई 400 आपको पिक्सल्स देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से Display जो है वो काफ़ी शार्प देखने को मिलती है और काफ़ी ब्यूटीफुल आपको ये Display मिलती है। तो अभी देखते हैं इस वॉच में हमें क्या क्या features देखने को मिलता है। यहाँ पर बटन दबाओगे, ये पावर बटन है, तो यहाँ पर सिंगल प्रेस करेंगे तो ये स्क्रीन ऑन हो जाएगी और लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर रिबूट, पावर ऑफ और रिसेट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप इसका डायल जो है वो चेंज कर सकते हो। 100 से भी ज़्यादा इसके वॉच फेसेस आपको देखने को मिल जाते हैं इसके एप्लीकेशन में, वहाँ से जाकर चेंज कर सकते हो। और कस्टम वॉच फेसेस भी मिलते हैं जिसमें आप खुद का फोटो भी लगा सकते हो। और यहाँ पर आपको एनिमेटेड वॉच फेसेस भी देखने को मिल रहा है, जैसे कि अर्थ है, ये रोटेट हमारी हो रही है। यहाँ पर राइट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर कुछ क्विक शॉर्टकट्स है जो कि यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। और इसी तरह हम अगर वापस जाना चाहते हो, पावर बटन दबा कर मैं जाता हूँ और इधर से लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो भी हमें सेम शॉर्टकट्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये सभी आपको देखने को मिल रहा है, ये हम आगे देखने वाले हैं। और अगर मैं ऊपर से स्वाइप डाउन करता हूँ तो यहाँ पर हमारे नोटिफिकेशंस खुल जाएंगे, जो कि आप अपने हिसाब से एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने मेल जो है वो सेलेक्ट कर रखा है, यहाँ पर अपने मेल्स के नोटिफिकेशन में चेक कर सकता हूँ। यहाँ पर कोई एसएमएस है, मिस call है, वो सभी मैं चेक कर सकता हूँ। जैसे एसएमएस है वो मैं चेक कर सकता हूँ, व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन वगैरह जो है वो सभी यहाँ पर मैं सीधा अपने वॉच में देख सकता हूँ। और अगर मैं स्वाइप अप करता हूँ तो यहाँ पर हमारे कुछ क्विक सेटिंग्स आ जाती है जिसको आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आता है बैटरी सेवर, यहाँ से आपको बैटरी सेवर मिलेगा, यहाँ से बैटरी सेवर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको फाइंड my device मिलेगा जिससे आपका फ़ोन आवाज़ करने लगे। यहाँ पर आप इसकी ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर 5 पॉइंट्स दे रखा है जो कि आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको डीएनडी देखने को मिलेगा जिसको आप एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पर टॉर्च देखने को मिलेगी जिससे इसकी
फुल ब्राइटनेस पर व्हाइट लाइट आ जाएगी, जो कि आप अंधेरे में थोड़ी बहुत रोशनी के लिए यूज़ कर सकते हो और डायरेक्टली यहाँ से सेटिंग में भी जा सकते हो, जो कि आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इसका बटन दबाएंगे तो यहाँ पर इसके मेन एप्लीकेशंस आ जाएंगी, जैसे कि सबसे पहले एक्टिविटी। तो आप एक्टिविटीज़ चेक कर सकते हो, कितनी कैलोरी बर्न हुई है, कितने स्टेप्स आपने चले हैं और कितनी देर आप खड़े रहे हो, कितने किलोमीटर चले हो, ये सभी आपको विद ग्राफ देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। आपको एप्लीकेशन खोलने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली वॉच में देख सकते हो। वर्कआउट मोड देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको 50 से भी ज़्यादा वर्कआउट मोड देखने को मिलता है। स्पोर्ट्स रिकॉर्ड में जाकर आप अपने वर्कआउट के रिकॉर्ड चेक कर सकते हो। स्लीपिंग में देख सकते हो किस टाइम आप सोए थे, कितने घंटे की आपने नींद ली है और कितनी आपकी एवरेज हार्ट बीट रही है। और नीचे सब कुछ आपको ग्राफ मिल जाएगा कि कितनी आपकी डीप स्लीप थी, कितनी लाइट स्लीप थी, और यहाँ पर आपको आर ई एम का भी देखने को मिलता है, रैंडम आई मूवमेंट वगैरह, और कितनी देर उठे हो, परसेंटेज वगैरह सब कुछ आपको वॉच में देखने को मिल जाएगा। एस पी ओ टू भी देखने को मिलेगी, यहाँ पर S P O two sensor देखने को मिलता है, हार्ट रेट सेंसर मिलता है, जो कि ग्राफ वगैरह सब कुछ आपको दिखा देता है, मिनिमम और हाई वगैरह सब कुछ। वेदर चेक कर सकते हो और ये आपको पूरे वीक का लगभग वेदर बता देता है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आपको ब्रीथिंग एक्सरसाइज के लिए भी दे रखा है, रिमाइंडर सेट कर सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो अपने फ़ोन में जो आपका बज रहा है, अलार्म यहाँ पर ऐड कर सकते हो, फ़ोन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से आप नया अलार्म सेट कर सकते हो। स्टॉप वॉच देखने को मिलेगी, स्ट्रेस मेजर कर सकते हो, आपको कितना स्ट्रेस है, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ दे रखी है। तो features जो है वो काफ़ी सारे दे रखे हैं, जैसे वर्ल्ड क्लॉक है, ये आप ऐड कर सकते हो, वॉच फेसेस जो है यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। और नीचे आपको सेटिंग्स देखने को मिलेगी, जहां पर आप देख सकते हो किस तरह की आपको सेटिंग्स करनी है, जैसे कि ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, वाइब्रेशन की इंटेंसिटी सेट कर सकते हो, raise to wake on off करना है और ऑटो स्क्रीन ऑफ कितने देर तक रखना है वो आप सेट कर सकते हो। डिवाइस की इन्फॉर्मेशन देख सकते हो और यहाँ पर डी एन डी की सेटिंग वगैरह कर सकते हो। स्मार्ट डी एन डी ऑन करोगे तो ये यहाँ पर अपने आप ही डी एन डी पर चला जाएगा, जब आप वॉच को निकाल निकाल दोगे तो स्मार्ट तरीके से ये काम करेगा। बाकी रिबूट, रिसेट और पावर ऑफ देखने को मिलता है। अब बात करते हैं उसकी Battery और Charging के बारे में, तो इसमें आपको Battery जो देखने को मिलती है वो कंपनी क्लेम करती है कि 10 दिन का आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा, लेकिन हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। आप चाहते हो टेस्टिंग करके कितना बैटरी बैकअप मिलता है तो कमेंट करके बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा। और बात करूं चार्जिंग की, इसकी आपको मैग्नेटिक यहाँ पर चार्जिंग देखने को मिलता है, जो कि काफी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट के साथ आता है, टच करते ही अपने आप ही वो फिट हो जाता है। और इन्होंने ओवरऑल काफी बढ़िया चार्जिंग डॉक दे रखा है, जिसकी वजह से आप क्विकली चार्ज कर सकते हो।
अब बात करते हैं call नोटिफिकेशन और Calling Features हमें क्या क्या देखने को मिलता है। जब इनकमिंग call आती है तो उसको आप रिजेक्ट कर सकते हो, म्यूट कर सकते हो या फिर रिप्लाई दे सकते हो एसएमएस के थ्रू। तो यहाँ पर आप इसके कुछ क्विक रिप्लाई सेट कर सकते हो एप्लीकेशन के थ्रू और डायरेक्टली क्लिक कर कर इसको रिप्लाई कर सकते हो।
और हाँ, इसमें आपको आईपी रेटिंग देखने को मिलती है, I P sixty eight की रेटिंग के साथ आता है, जिसकी वजह से smart watch Waterproof बन जाती है। अब बात करता हूँ प्राइस और कंक्लूजन के बारे में। तो देखो यार, यहाँ पर सबसे पहले प्राइस बता देता हूँ। उसका इंट्रोडक्टिव प्राइस जो रखी गई है वो 2999 रखी गई है और इसका प्राइस रेगुलर जो होने वाला है बाद में कुछ टाइम बाद इंक्रीज हो जाएगा, वो हो जाएगा 3400।
999 रुपीज़। तो इस प्राइस में देखा जाए तो इस smart watch में आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल रही है। इससे पहले मैं काफ़ी सारी अभी हाल फिलहाल में review कर चुका हूँ जिसमें काफ़ी सारे मिसिंग Features थे, कुछ कमियां थी और मैंने वो हाईलाइट करी थी कि मेरे लिए वो काफ़ी ज़रूरी है और वो जाकर इसमें फुलफिल होती है, वो भी सेम प्राइस पर। तो जैसे कि यहाँ पर क्विक रिप्लाई देखने को मिलता है, एसएमएस के थ्रू हम call में रिप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर बेजल्स भी काफ़ी छोटे मिलते हैं, दिखने में प्रीमियम लगती है। तो जो मुझे कमी लगी थी बाकी वॉचेस में वो यहाँ पर फुलफिल हो जाती है और मेरी तरफ से बिग थम्स अप है क्योंकि इस प्राइस में आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। एस पी ओ टू भी देखने को मिल रहा है, क्विक रिप्लाई वगैरह और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। और आप भी इंप्रेस हो गए होंगे इस smart watch से, तो नीचे कमेंट करके बता देना। तो उसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहां से जाकर आप इसको Buy कर सकते हो। तो ये आज लॉन्च हुई है और कल से आप इसको खरीद सकते हैं, मतलब ट्वेंटी सेवन्थ डेट से आप इसको Buy कर सकते हो।